ही गाइस वेलकम बैक टो माई वीडियो मैं लेकि आ गई हूँ एक नया मीशो हॉल जिसमें मैं स्काइब ब्लू कलर के शरारा का रिव्यू करूंगी जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पर्सनली अच्छा लगा और आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा तो यह है वो सबका क्लेम बहुत ही ज़्यादा सही था यह शरारा बहुत ज़्यादा अच्छा है अभी मैं इसका पूरा रिव्यू करूंगी इसलिए इस वीडियो को लास तक देखना कि आप कोई भी पॉइंट मिस ना कर दो अगर आप लोगों कोई शरारा लेना है कोई अच्छी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो प्रेस कर दो ब्लाइल आइगन को जिससे की मेरी कोई भी लेटेस वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाए और अगर आपको यह वीडियो अच्छी रगएगी तो लाइक भी कर देना तो बढ़ते हैं इस रिव्यू की तरफ सबसे पहले हम इसे खोलते हैं इसके पैकेट को तो मैंने यह पैकेट खोल दिया है लगभग एंड स्टार्ट करते हैं इसके सूट से तो इसका जो सूट है वो यहां है यह है उसका सूट एंड इसे खोलते हैं देखते हैं कि क्या क्या ह इसमें रेशम की कढ़ाई कर रख कि गई वर्क देखो इन यह बॉडर पे आप देखो जरी का वर्क है यह आँ लटकन यह बहुत ही अच्छा लटकन है बहुत यदा कॉस्टली मिलता है यहीं लटकन देने गई इसे मार्केट मे तो यह एक तरफ का लटकनगों यह एक तरफ का लटकन अकेला वो पचास रुपए में दे रहा तो सोचो यार यह एक दो तीन चार तो चालिस रुपए तो इस लटकन के ही हो गया और मुझे लगता है कि इस लटकन का वेट भी बहुत जाद है अगर आप उठाओगे ने तो बहुत भारी-भारी सा इस तरफ लगेगा यह मुझे नहीं पता कि इस बॉर्डर के लिए भारी-भारी सा लगा है कि लटकन का देख सकते हो लटकन आवाज भी बहुत कर रहा है तो यह लटकन की तरफ का यह जो एरिया है वह बहुत ही जादा भारी है लाइक पूरे सूट में का लाइक हाफ से भी जादा का एरिया ले रहा है पता नहीं क्यों इसमें लटकन के कॉलिटी इतनी अची है इसलिए क्योंकि यह बॉर्डर का काम है जादा इसलिए मुझे इतना नहीं पता बट लटकन बहुत अच्छा है एंड यहां देखो आप यह जो कपड़ा है वो रियॉन का है यह लाइनर है प्रारे के अंदर लगा शुट के अंदर सौरी गाइस सुट के अंदर लगाए गया है तो यह जो कपड़ा है वो रेशम का है एंड यह कुछ इस तरह से पूरा सूट है दिखा देती हूं आपको और मैं बता दू कि यहां पर यह देखो आप यह इसके हाथ पर कितना अच् लटकन लगा हुआ है एंड दूसरे हाथ पे भी एकदम सेम वैसा ही है जैसे इस हाथ में मैंने दिखाया यह आगे पीछे दोनों तरफ एकदम वैसा ही है एंड मैं बात करूं बैक की तो बैक बिलकुल है जो कि मुझे जादा तर कपड़े में बिलकुल नहीं अच्छा इसमें कोई भारी भारी सा फील नहीं होगा बहुत जादा ऐसा लगेगा आपको घर का कपड़ा पहन रखा है मैंने वीडियो बना है आप देख लेना कि कैसा लग रहा है और अगर आपको अच्छा लगे तो मैं कोट दे दूंगी आपको पर्चेस कर सकते हो तो यह था आल है हमें सेम सेफॉन की कपड़ में मिलता है एंड इसमें रेशम की बहुत सारी कढ़ाई दे रखी गई है नीचे देखो आप यह कुछ इस तरह से रेशम की कढ़ाई दे रखी गई है एंड यहां पे आपको बीच में रेशम का बोर्डर मिल जाता है यहां पे एंड जस्ट एसा ही बॉर्डर सेम ऐसा ही बॉर्डर यहां नीचे भी मिल जाता है एंड यह बहुत ही जादा हैवी वर्क में शरारा दिया गया है हर जगा एकदम सेम यही कढ़ाई दे रखी गई है बॉटम टे एंड यहां पर आप देखो तो उपर उपर पहले ऐसा ऐसा जरी का काम दिय गया है एंड नीचे भर भर के यहां पर पूरा काम दिया गया है बहुत ही अच्छा लग रहा है एंड अगर आप इसे राप में पहनोगे ना सजबतारू इतना शाइन करता है जो कुछो मत एंड इसके अंदर यह लाइनर मिलता है देखो यह लाइनर की कॉलिटी बहुत ही अच्छी है रियॉन कपडे में है एंड ड्रस्ट मी इसका कपड़ा बहुत ही जादा अच्छा है आपको बिल्कुल घी कर्मी नहीं लगने वालिया आप सूट पहनो शरारा पहनो दोनों में ही इसका जो कलर है मुझे लगता है बस एक कलर में आता है जो कि है इसकाई जैसे कि आपने कोई सस्ती सी कपड़े पहन रखे है रोट के कपड़े पहन रखे है जैसे होता है ना कि कहीं से ओनलाइन मंगाली और लगे कि रोड का कपड़ा यह तो बट ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है शरारा बहुत ज्यादा हाई कॉलिटी का है ट्रस्ट मी एंड इसक बढ़ते हो अब हम इस सरादे को रखे ंशा इंड यहां ईक चाणी का रखे में बढ़ते हैं हमारे तुपत्त अ कि तरफ आ और यह हमारा रखे तड और, ऐसा में यह तो पर यहां पर तरह पर पाल यहां पर यहां फड़ी के भातामीग की देखोगा जरी के कढाई कर रख ह सारो कॉने पर मिलता है आपको नहीं सब्रस्ति की गई है इंड दुपत्टे की लेंथ कि बात करें है लो टाप्ट बहुत बड़ा है अगर आपके लेंथ के प्रॉब्लम रहती है तो या पर बहुत रहता दो बड़ा है मैंने लगाया था आधा दुपट्टा मेरा फर्ष पर चल रहा था आधा दुपट्टा मेरे ऊपर था ऐसा ऐसा बात हो रही दुपट्टे के साथ अगर आपकी हाईट बहुत जादा भी है ना तो भी उसमें कोई दिक्कत नहीं है कोई परब्लम नहीं है कोई परिशानी नहीं है आपको रहा मेरे बात मानो आप ले लो और अगर आपको कोई और कपडे का रिव्यू चाहिए तो मुझे जरूर बताना यार मैं क्यूं हूं य तो अगर आपको मीशो पे कोई भी चीज अच्छी लगती है या आप उसे पर्चेस करने वाले हो पर्चेस करना चाहते हो तो उसके पहले मुझे कोड बेज देना मैं उसे आपके पहले मंगा के उसका रिव्यू कर दूंगी तो यार यह शरारा सेट का रिव्यू हो चुका है और मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप लोग अपना बहुत ख्याल रखना बाई बाई टेक कियर